धात का जाना या धात का गिरना, स्वपन दोष, इन सभी समस्याओं की जानकारी आज हम आपको इस वीडियो में देंगे। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं dhatupaushtik churna के बारे में। dhatupaushtik churna बहुत सारी कंपनियां बनाती हैं, लेकिन सबसे बेस्ट जो है वह है विकास कंपनी का। तो आज हम विकास कंपनी के dhatupaushtik churna के बारे में बात करेंगे, जो कि एक प्राकृतिक औषधि है। इसे आप किसी डॉक्टर की सलाह के बिना भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसा कि इसके नाम से ही पता चलता है, धातु पौष्टिक यानी कि धातु रोग में फ़ायदेमंद है। जो पुरुष धातु रोग, वीर्यपात, स्वपन दोष या फिर यौन कमजोरी की समस्या से जूझ रहे हैं, उन मर्दों के लिए यह बहुत फायदेमंद होता है। इस दवा में कई तरह की चीज़ें डाली जाती हैं जिससे कि यौन समस्याओं से निजात मिलती है। इस दवा को बनाने के लिए मुख्य तौर पर आयुर्वेदिक औषधियों का ही इस्तेमाल किया जा किया गया है, जो कि इस प्रकार हैं: गोखरू बीज, अश्वगंधा, सफ़ेद मुसली, काली मिर्च, बीज बंद, कौच बीज, कबाब चीनी, वंशलोचन, चोप चीनी, काली मिर्च, सालम मिश्री, विदारीकंद, शतावरी। यह सभी जड़ी बूटियां यौन समस्याओं के लिए ही बनाई गई हैं। दोस्तों, स्वपन दोष आजकल के युवाओं में आम बात है। भारत में 10% से ज़्यादा लोग इसके शिकार हैं। इस परेशानी के कारण शरीर में कमजोरी आने लगती है। इसके साथ ही और भी कई समस्या होने लगती हैं। यदि आपको इस प्रकार की बीमारी है या फिर स्वपन दोष से जूझ रहे हैं तो आप dhatupaushtik churna का सेवन कर सकते हैं। यह दवा कुछ ही दिनों में आपके स्वपन दोष की समस्या को दूर कर सक, कर देती है। दोस्तों, नपुंसकता पुरुष और महिलाएं महिलाओं दोनों को घेर लेती हैं। खास करके अगर आप शादीशुदा मर्द हैं तो अगर आप नपुंसक हैं तो आपको जल्दी से जल्दी इसका इलाज करना चाहिए। यह बीमारी कई कारणों से हो सकती है, जैसे कि मधुमेह, हार्मोन इनबैलेंस होने के कारण इत्यादि। अगर आप नपुंसकता के शिकार हो रहे हैं तो आपको बच्चा पैदा करने में, गर्भधारण करने में तकलीफ होगी। यह दवा इस प्रॉब्लम के लिए भी फायदेमंद रहती है। बचपन की गलत आदतों की वजह से धूम्रपान या फिर शराब आदि पीने से यौन कमजोरी हो जाती है। यदि आप अपने पारिवारिक जीवन का आनंद नहीं ले पा रहे हैं, यौन कमजोरी का शिकार हैं, तो आपको इस इसका सेवन करना चाहिए। यह दवा आपके शरीर में रक्त संचार को बढ़ाती है, जिससे कि यौन समस्याओं खत्म करने में के ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाती है, जिससे कि यौन समस्याएं खत्म करने में आपको लाभ मिलता है। यह शीघ्रपतन को भी दूर करती है। अगर आप हर जगह ठीक हैं लेकिन आपको शीघ्रपतन की समस्या है, यानी कि आपका वीर्य जल्द निकल जाता है, तो तो भी यह परेशानी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। इसमें भी आप पारिवारिक जीवन का आनंद नहीं ले पाते नहीं ले पाते हैं, ना ही आपका पार्टनर इसका आनंद ले पाता है। यह परेशानी हार्मोन इनबैलेंस या फिर मस्तिष्क से जुड़ी कई समस्याओं के कारण भी हो सकती है। तो विकास कंपनी का dhatupaushtik churna इसके लिए भी बनाया गया है। यह आपकी परेशानी को जल्द से जल्द दूर करके जल्द से जल्द दूर करने और सुख लेने में आपको फ़ायदा देती है। उम्र के साथ साथ कामेच्छा में कमी देखी गई है, कामेच्छा की कमी हो जाती है। तो अगर आप भी इस परेशानी से जूझ रहे हैं तो आपको dhatupaushtik churna का सेवन करना चाहिए। यह पुरुषों में कामेच्छा को बढ़ाता है, जिससे कि आप अपना परिवार सुख ले पाते हैं। अगर आपका जीवन बहुत ज़्यादा बिजी रहता है, लाइफस्टाइल बहुत टॉप है, तो तो भी आपको dhatupaushtik churna का सेवन करना चाहिए। यह आपको मानसिक समस्याओं और तनाव से राहत देता है। अगर आपका मानसिक संतुलन सही होगा, तनाव से राहत होगी, तो आपकी सेक्स लाइफ भी अच्छी बीतेगी। इस दवा का सेवन नियमित खाली पेट सुबह और शाम को दूध के साथ करना चाहिए। एक चम्मच सुबह और एक चम्मच शाम को दूध के साथ सेवन करें। जब तक आप इसका सेवन कर रहे हैं तब तक खट्टी चीज़ों का सेवन ना करें और ना ही किसी नशीले पदार्थों का सेवन करें। अगर आपको भूख बहुत कम लगती है तब भी आपको इस दवा का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि यह भूख को कम कर देता है। यह चूर्ण पौष्टिक, धातुवर्धक और वीर्य को गाढ़ा करने वाला है। इसके सेवन से वीर्य का पतलापन दूर होकर शीघ्र पतन से निजात मिलती है। धातु के गाढ़ा होने से शीघ्र पतन के साथ साथ स्वपंदोष से भी छुटकारा मिलता है। यह स्वपंदोश को भी ठीक करता है। इसके अलावा सभी तरह की कमजोरी को दूर कर शरीर को हष्ट पुष्ट व बलवान बनाता है। dhatupaushtik churna का सेवन किसी भी मौसम में कर सकते हैं, लेकिन अगर सर्दियों के मौसम में इसका सेवन करना अत्यंत गुणकारी है। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं अश्वगंधा। अश्वगंधा में एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इन्फ्लेमेटरी के साथ एंटी बैक्टीरियल गुण मौजूद होते हैं। अश्वगंधा को कैंसर, तनाव, चिंता, पुरुषों में प्रजनन क्षमता बढ़ाने से लेकर गठिया, अस्थमा, ब्लड प्रेशर जैसी समस्याओं में राहत पाने के लिए किया जाता है। दोस्तों, आमतौर पर सफ़ेद मूसली का उपयोग सेक्स संबंधी समस्याओं के लिए अधिक होता है, लेकिन इसके अलावा सफ़ेद मूसली का इस्तेमाल अर्थराइटिस, कैंसर, मधुमेह, नपुंसकता आदि रोगों के इलाज में और शारीरिक कमजोरी दूर करने में भी किया जाता है। कमजोरी दूर करने की यह सबसे प्रचलित आयुर्वेदिक औषधि है। कौच बीज टॉनिक का काम करते हैं। आयुर्वेद के अनुसार यह प्रजनन अंगों की सहायता करता है। बेहतर यौन ऊर्जा और कामेच्छा को बनाए रखने के लिए यह बीज शुक्राणु और डिंब के स्वास्थ्य को बनाए रखते हैं। दोस्तों, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें।